नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। इस वक्त हम पांच देश रत्न मार्ग डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी के आवास के बैक डोर पे खड़े हैं। आप देख सकते हैं कि इस बैक जो डोर है उसको बंद किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि इसको परमानेंटली यहाँ ऊपर तक जो चार दीवारी है वहाँ तक बंद कर दिया जाएगा। ऐसा सम्राट चौधरी ने फैसला किया है। उनके आदेश पर ही ये जो है बैक डोर जो है उसे बंद किया जा रहा है। हम आपको बता दें कि इसी आवास में डिप्टी सीएम tejashwi yadav रहा करते थे, लेकिन जब वे डिप्टी सीएम नहीं रहे और जब उन्होंने इस आवास को खाली किया तो उन पर तमाम तरह के आरोप लगे और ये भी आरोप लगा कि इस बैक डोर का जो है इस्तेमाल गलत कामों के लिए किया जाता था। लेकिन सच्चाई कुछ और है। दरअसल यहाँ से चंद आ, मिनट की दूरी पर आ, बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री rabridevi का आवास है और यहाँ से जो है डिप्टी सीएम tejashwi yadav को अपनी माँ की आवास और पिता जहाँ रहते हैं वहाँ आने जाने में सुविधा होती थी। और लेकिन इस बैक डोर के पीछे एक और कहानी है। कहा जा रहा है कि यह दक्षिण दिशा की ओर खुलता है और इसे अपशकुन माना गया और दक्षिण दिशा का जो दरवाज़ा होता है वो शुभ नहीं होता, इसलिए इसे बंद किया जा रहा है। और यही वजह है कि इस आवास में अब तक जितने भी डिप्टी सीएम आए उन्होंने अपना कार्यकाल पूरा नहीं किया। कोई सत्रह महीने तो कोई दो साल तो कोई ढाई साल, इसी तरह से यहाँ रह पाए और उसके बाद उन्हें आवास खाली करना पड़ा। तो जैसा कि हम आपको बता रहे हैं कि इस आवास में दिवंगत bjp नेता सुशील मोदी, bjp नेता तारकिशोर प्रसाद, rjd के पूर्व डिप्टी सीएम tejashwi yadav दो बार रह चुके हैं और इसके अलावा भी कई नेता यहाँ रह चुके हैं। और मौजूदा वक्त में ये जो आवास है वो bjp नेता सम्राट चौधरी को आवंटित हुआ है और वो यहाँ पे रहने आए हैं। उससे पहले उन्होंने इस घर में कई सारे परिवर्तन करवाने का फैसला किया है और उसी परिवर्तन का एक हिस्सा ये दक्षिणमुखी जो है दरवाज़ा को बंद करवाने का है। हम आपको बता दें कि आम तौर पे जो है bjp के नेता जो है कहते हैं कि वो दकियानूसी नहीं करते, किसी तरह के टोने टोटके और किसी तरह के अंधविश्वास में भरोसा नहीं करते। लेकिन जिस तरह से सम्राट चौधरी ने इस दरवाजे को बंद करवाने का फैसला किया है वो सीधा सीधा इस 21वीं सदी में अंधविश्वास का हिस्सा है, क्योंकि 21वीं सदी में लोग दक्षिण, उत्तर, पूरा पश्चिम में भरोसा नहीं करते। हाँ, वो कह सकते हैं कि हम हिंदू हैं तो हम हिंदू रीति रिवाज के हिसाब से जो है इस गेट को बंद करवा रहे हैं, लेकिन आज भी कई ऐसे घर हैं जिसके दरवाजे दक्षिण मुखी होता है और लोग उसमें रहते हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं रहते, हाँ, और मज़े से रहते हैं, उन्हें कोई परेशानी नहीं होती। लेकिन कहते हैं कि जब एक बार कोई कलंक लग जाए तो फिर उसे धोना मुश्किल होता है। तो ये दरवाज़ा इस आवास पाँच दस रत्न मार्ग के लिए कलंक की तरह है कि यहाँ आने वाले डिप्टी सीएम कभी अपना कार्यकाल पूरा नहीं करते और उसी कलंक को सम्राट चौधरी धो रहे हैं। इससे पहले आप जैसा कि जानते हैं कि वो सरयू में जाकर अपना पगड़ी जो है बहा आए हैं और अब इस गेट के ज़रिए जो है इस आवास का जो है अपशगुन को ख़त्म करवा रहे हैं। हम आपको बता दें कि इस आवास को लेकर कई सारे विवादें हैं, कई सारी कहानियां हैं जो मीडिया में आते रहती है। और जब इस दरवाजे को बंद किया जा रहा है तब भी इसकी एक कहानी है कि इस दरवाजे को लेकर तमाम मीडिया के लोग यहाँ पहुँच रहे हैं और इसके बारे में तरह-तरह की कहानियाँ बना रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये बैक डोर है और यहाँ से जो है गलत गतिविधियाँ करते थे tejashwi yadav, लेकिन सच्चाई ये है कि बैक डोर का मतलब ये है कि यहाँ से राबड़ी आवास चंद मिनटों की दूरी पर है। इस वजह से इस गेट का tejashwi yadav इस्तेमाल करते थे। हम आपको बता दें कि बगल का जो आवास है वो सीएम हाउस है और यहाँ चौबीसों घंटे अभेद सुरक्षा होती है, प्रहरी मौजूद होते हैं बड़ी संख्या में। तो यहाँ किसी गलत काम का सवाल ही नहीं है कि यहाँ कोई गलत काम कर ले, चाहे वो कितने भी बड़े पद पे ही क्यों ना हो। तो इस घर के साथ ये कहा जा रहा है कि सम्राट चौधरी ने इसे बंद करने का फैसला इसलिए किया है ताकि वो अपना कार्यकाल पूरा कर सकें, बीच में उन्हें डिप्टी सीएम पद न छोड़ना पड़े, इसीलिए उन्होंने इसे बंद करवाने का फैसला किया है ताकि वो अपना कार्यकाल पूरा कर सकें। और इससे जो है इस गेट के बंद हो जाने के बाद इस घर का उसका वास्तु दोष काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगा। और भी कई सुना हूँ मैं कि काम करवाया जा रहा है, इसमें चेंजेज करवाए जा रहे हैं जो वास्तु दोष है इसमें, उसे ठीक किया जा रहा है। उसमें एक ये दरवाज़ा भी है जिसके बारे में मीडिया में तरह-तरह की कयासें लगाई जा रही है, लेकिन हमने आपको हकीकत बताया कि ये चोर दरवाज़ा नहीं है, ना ही इससे कोई गलत काम होता था, बल्कि ये बिहार की पूर्व सीएम rabridevi के आवास से चंद कदमों की दूरी पर है, इसलिए इसका इस्तेमाल tejashwi yadav डिप्टी सीएम रहते हुए ज़्यादा करते थे और उनके विरोधी अब उन पर तरह-तरह के इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इससे पहले उन पर हाइड्रोलिक बेड और यहाँ लगे एसी, टोटी और तमाम चीज़ें खोलने का आरोप लगाया, लेकिन उसका कहीं एफआईआर दर्ज नहीं कराया गया। यहाँ तक कि हम आपको बताएं कि भवन निर्माण विभाग के अंतर्गत ये आवास सब आता है, भवन निर्माण विभाग ने भी कोई एफआईआर दर्ज नहीं करवाया। इसका मतलब सीधा है कि जो भी लोग tejashwi yadav पे आरोप लगा रहे थे, उनका सीधा सा मतलब था उन्हें बदनाम करना, उनका नाम बदनाम करना, उनके जो दामन पे है दाग लगाने का मौका ढूंढना, इसके अलावा कुछ नहीं। अगर थोड़ी सी भी आ, आ, सामान इधर उधर होता तो निश्चित तौर पर भवन निर्माण विभाग पुलिस में, थाने में एफआईआर ज़रूर करवाती। अब ये आप जो देख रहे हैं गेट बंद करवाया जा रहा है, ये इस घर का वास्तु दोष दूर करवाने के लिए मौजूदा डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी के आदेश पर बंद करवाया जा रहा है इस दक्षिण मुखी गेट को, ताकि वो अपना कार्यकाल पूरा कर सकें, उन्हें जो है बीच में डिप्टी सीएम पद ना छोड़ना पड़े। सीधी सी बात है। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव ज़रूर दें। धन्यवाद।